हेलो फ्रेंट स्वागत आपका मेरे चैनल में इस वीडियो में आपको Epson EcoTank L310 All-in-One Ink Tank Printer के बारे हैं बताऊंगा अगर आप इस printer को की वीडियो देखने के बाद आप इंट्रेस्टेड होते हैं इस printer को खरेदने के लिए तो सबसे पहले नीड पर आते हैं ये printer किस नीड के लिए हैं तो अगर आप regular print करते हैं होम में या फिर आप कोई छोटी से office है अगर आप regular print करते हैं तो ये printer वाना भी best printer है regular print in the sense means more than 300 pages per month अगर आपकी printing requirement इससे कम है तो मैं आप कहूँगा अगर 200 print टक भी है तो ही आप इस printer को ले वरना इसकी head clock करने की बहुत ज़्यादा chances रहते हैं अगर आप regular intervals में आप इसको प्रेंटिंग नहीं करते हैं तो next आते हैं इसकी इंक tank technology के बारे में तो इसमें ink tank technology पे based है that is इसमें ink आपकी fill की जाती है आप आराम से इसमें ink tank में आप अपने ink आपको ink bottle साथ में आपको product के साथ दे दी जाती है खतम होने के बाद आप online या फिर market से purchase कर सकते हैं तो इसकी function जो based है आप ink इसमें डालते हैं और अंदर में आपकी head एक लगी रहती है similar in cartridge जैसे normal printer में cartridge लगी रहती है उसी तरह इस printer में आपकी ink tank printer में head लगी होती है तो यह ink tank से आपकी pipe के थुरू आपकी ink जो होती है head में चली जाती है वो आपकी paper पर print करती है तो इस तरह से यह ink tank technology पर based है और जिस कारण से यह high volume printing वहाती ही बहुत ही कम cost पर next आते हैं इसकी features पे means इसकी function जो जो इसमें provide की वही है तो क्योंकि यह all-in-one printer है तो इसमें तीरों की तीरों function available है that is print scan as well as copy printing आप आराम से laptop से connect करके आप print कर सकते हैं scanning भी आप कर सकते हैं अगर आप copy करना चाहते हैं तो copy भी आप बिना desktop या laptop से connect किये बिना कर सकते हैं आप आप कर सकते हैं next आप ने इसमें कर प्रिंटिंग जो है color print as well as black and white देख सकते हैं क्योंकि इंक इसमें सारी के सारी available है तो आपकी दोनों की दोनों print available है black and white as well as आपकी color next आते हैं इसकी cable की बात करें तो आप यहां पर port देख सकते हैं तो इस port में ही आपकी USB मिन्स आपको printer के साथ एक cable देदी जाएगी और जिसकी one end आपकी printer में यहां पर चल जाएगी और इसकी other end जो है वो USB रहेगी आप उससे आसानी से आप अपने laptop या desktop पर connect कर सकते हैं नेक्स्ट आते हैं इसकी printing speed पर तो printing speed बाकी ink tank printer की comparison है बहुत अच्छी है that is about 33 black and white pages per minute और 15 color pages per minute तो एक minute में आप 33 print कर सकते हैं black and white की और color print की बात करें तो 15 pages आप color की pages आप print कर सकते हैं इस printer के द्वारा तो printing speed इसकी बहुत ही सही है as compared to बाकी ink tank printer की next आते paper sizes की तो इसमें multiple paper sizes supported है printer की size देखके आपको अंदजा होगा कि इसमें maximum size जो supported है वो A4 है तो A4 size से बड़ी size आपको इसमें नहीं मिलेगी यह obvious बात है पर A4 size से नीचे size के लिए आपकी printing preference में जैसे आप इसकी setup इंस्टॉल करते हैं तो आपको इसमें option देरी जाएगी envelope print करना चाहते है या वगरवगर क्या आप print करना चाहते हैं तो A4 size के नीचे जितनी भी size की papers है वो सारी की सारी आप इस printer के दौरा print कर सकते हैं next आते printing cost पे तो अगर आप black and white print करते हैं तो 7 पैसा per print आपकी black and white की आएगी और 18 पैसा per print color prints के लिए यह ISO standards के hesap से that is अगर बहुत ही कम amount आपकी photo रहेगी और ज्यादा है ज्यादा amount content आपकी printing में text की रहेगी तो इस condition में आपकी printing cost 7 पैसा black and white की है और 18 पैसा color print की है तो यह condition यह condition भी तब applicable है जब आप original ink डालते हैं आप बहुत लोग मैं देखा हूँ कि आप duplicate ink भी prefer डाल सकते हैं मैं recommend भी नहीं कर रहा हूँ ना यह company recommend करती है क्योंकि इससे warranty void होने की chances रहती है तो मैं भी recommend नहीं करूँँगा पर बहुत means अगर आप वह ink डालते हैं means duplicate ink डालते हैं तो और भी कम printing cost आ सकती है next आते हैं इसकी printing means ink की बात करें तो ink की serial number आप देख सकते हैं यहाँ पर T003 सारी की सारी में that is black, cyan, magenta और yellow चारो की चारो में T003 यह आपकी Epson की ink की serial number है जो कि इस printer में supported है तो original link अगर आप purchase करते हैं online या फिर offline तो आपकी Epson T003 की ink purchase करें जो इससे means maximum chances रहती है कि best quality आने की chances इसी ink से रहती है क्योंकि यह tested means company के द्वारा provide की जाती है printer आप first time purchase करते हैं तो आपकी सारी की सारी एक bottle आपको free में मिलेगी that is sufficient for filling the ink means आपकी जितनी capacity होती है ink tank fill करने की तो उसको fill करने के लिए आपकी sufficient ink देरी जाती है that is one unit सारी की सारी bottle की means आपकी cyan, magenta, yellow as well as black की next आते इसमें borderless printing भी available है borderless printing in the sense कि आप कई बार देखते होंगे photo print में borders नहीं रहती है तो border के बिना भी आप full page printing आप कर सकते हैं तो यह facility बेस में available दे दी गई है आपको printing preference में जिसमें आप जाईएगा print करने समय तो वहां से आपको stitch की option मिल जाएगी इसके बाद photo lab quality printing भी दी दी गए that means आपकी photo printing अगर आप करना चाते तो बहुत ही अच्छी photo print भी इसकी photo print के लिए भी यह बहुत ही अच्छी printer है next इसकी warranty की बात करें तो इसमें आपको one year onsite warranty और या फिर 30,000 print की warranty मिल रही है तो onsite warranty means आपकी घर पे service होगी means कुछ भी problem आपकी होती है printer में means automatically कुछ भी problem हो जाती है तो आपकी घर पे service हो जाएगी आपको service इंटर ले आने की कोई जोट नहीं है और second चीज आपकी 30,000 prints की warranty जो पहले आ जाए यह means आपकी one year अगर पहले बीच जाती है तो आपकी warranty खतम हो जाएगी और आप one year के within आप 30,000 prints से जादा कर लेते हैं तो भी आपकी warranty खतम हो जाए तो आप comment box में मुझसे पुछ सकते हैं मैं जल से जल कोसिस करूँगा जवाब देने के लिए और इस product को खरेदने के लिए अगर आपको लगता है कि product आपके लिए सही है अगर आप purchase करना चाहते हैं तो मैं Amazon की purchasing link में description में दे दिया हूँ वहाँ से आप जाके purchase कर सकते हैं औ और भी इस तरह की product की जानकारी के लिए आप में इस चानल को subscribe कर दे और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद